स्वागत है आप सभी साथियों का एक बार फिर से Drishti PCS के स्टेटस प्रोग्राम में। मैं हूं सलमान और आज हम जिस राज्य के बारे में चर्चा करेंगे वह राज्य है उत्तर प्रदेश। यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य में बीते हफ्ते कुछ ऐसी महत्वपूर्ण खबरें जिनके आधार पर उत्तर प्रदेश के कुछ स्थान सुर्खियों में बने हुए हैं, जिन पर आगामी प्रश्न पत्र में कोई सवाल बनाया जा सकता है। तो एपिसोड की शुरुआत करेंगे बीते एपिसोड के अभ्यास प्रश्न के साथ। अभ्यास प्रश्न में हमने आपसे पूछा था, सिंगरौली क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस खनिज का उत्पादन प्रचुरता से होता है? विकल्प था कोयला, जिप्सम, यूरेनियम और तांबा। तो बहुत से विद्यार्थियों ने इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब दिया है और इस प्रश्न का सही उत्तर है कोयला। अगर कोयले के बारे में हम बात करें उत्तर प्रदेश का, तो यह देश में यहाँ पर कोयले का जो उत्पादन होता है वो बहुत ही अल्प मात्रा में होता है, यानी कि उत्तर प्रदेश का स्थान कोयला उत्पादन के मामले में निम्न माना जाता है। अगर बात करें सिंगरौली क्षेत्र, तो यहाँ पर इसको मानचित्र पर अगर हम देखें तो और भी अधिक स्पष्ट हो जाएगा। सिंगरौली अगर हम यहाँ पर देखें, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं इस मानचित्र पर, तो सिंगरौली जो है ये मध्य प्रदेश में स्थित है, लेकिन इससे सटे हुए होने के कारण जो यहाँ का इलाका है, खासकर उत्तर प्रदेश का जो सोनभद्र जिला है, सोनभद्र जिला यहाँ पर आप सब देख सकते हैं, ये रॉबर्ट्सगंज दिखाया जा रहा है, ये सोनभद्र जिला के अंतर्गत ही स्थित एक स्थान है और यहीं पर मिर्जापुर भी स्थित है। तो कुल मिलाकर के यह वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर कोयले का उत्पादन ज्यादा मात्रा में देखा जाता है, ज्यादा मात्रा में यहाँ पर कोयले का उत्पादन किया जाता है। तो इस तरह से अगर हम बात करें ओवरऑल कुल मिलाकर के सिंगरौली क्षेत्र की बात करें, जिसमें कि उत्तर प्रदेश का सोनभद्र, मिर्जापुर और मध्य प्रदेश का जो सिंगरौली जिला है वो तो शामिल है ही है, जिसके नाम पर इस पूरे एरिया का नाम सिंगरौली क्षेत्र पड़ा है। तो यहाँ पर कोयले का उत्पादन प्रमुख रूप से किया जाता है। तो जिन विद्यार्थियों ने इसका सही जवाब दिया है, आगे भी हमारे एपिसोड के साथ जुड़े रहें और ऐसे विद्यार्थी जो कि इस एपिसोड के साथ पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जा करके वो जो पिछले एपिसोड है उनको भी देख सकते हैं, क्योंकि जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रीलिम्स की परीक्षा है उसकी तिथि नजदीक आती जा रही है और उस तिथि को देखते हुए हमें अपनी तैयारी को और भी धार देना है और भी ज्यादा कठिन मेहनत करना है, जिससे कि हम लोग परीक्षा में सफलता प्राप्त कर सके। तो आइए इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि इस एपिसोड का पहला सवाल आप सभी के लिए क्या बनाया गया है। प्रश्न है, लंबाई के अनुसार नदियों का सही अवरोही क्रम है।
कौन कौन सी नदियां हैं? गंगा, यमुना, रामगंगा और गोमती, यह चार नदियां हैं। इनको अलग अलग क्रम में व्यवस्थित करके चार विकल्प के रूप में दिया है और आपसे पूछ रहा है कि इनका सही व्यवस्थित क्रम यानी कि अवरोही क्रम में क्या है। यानी कि अगर हम अवरोही क्रम की बात करें तो सबसे लंबी दूरी तय करने वाली नदी जो होगी वो पहले होगी, उसके बाद जो होगी उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो अगर विकल्पों की हम बात करें तो इसमें हम देखें गंगा की लंबाई जो अगर होती है कुल 2525 किलोमीटर के आसपास यह दूरी तय करती है। वहीं अगर हम यमुना की बात करें तो यह 1376 किलोमीटर। वहीं अगर हम रामगंगा की बात करते हैं तो यह तकरीबन 596 किलोमीटर। और सबसे अंत में गोमती की अगर बात करें तो गोमती नदी जो है 960 किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो यहां से हम लोग देख सकते हैं कि सही अवरोही क्रम होगा। तो सबसे पहले गंगा नदी, उसके बाद यमुना नदी, उसके बाद यहां पर अगर हम देखें तो गोमती नदी और सबसे अंत में जो हो जाएगी रामगंगा नदी। तो यहां से इस प्रश्न का सही उत्तर गंगा, यमुना, उसके बाद गोमती और रामगंगा। तो सी वाला इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहां पर आप सभी के लिए एक होमवर्क है और होमवर्क बहुत ही आसान सा है। ये जो चारों नदियां दी हुई हैं इनका उद्गम कहां से होता है यह आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। सवाल है निम्नलिखित में से किस जिले में डोलोमाइट का उत्पादन नहीं होता है? विकल्प है सोनभद्र, मिर्जापुर, बांदा या प्रयागराज। डोलोमाइट का जो उपयोग है वह मुख्य रूप से प्लास्टर ऑफ पेरिस या सीमेंट के निर्माण में किया जाता है। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें जो दिए गए विकल्प हैं इनमें मुख्य रूप से सोनभद्र, मिर्जापुर और बांदा में इसका उत्पादन होता है। वहीं प्रयागराज की बात करें तो यहां पर इसका उत्पादन नहीं होता है। तो प्रश्न का सही उत्तर डी हो जाएगा। आइए इन जिलों को एक बार मानचित्र पर देख लेते हैं। तो सोनभद्र की स्थिति अगर देखें तो सोनभद्र यहाँ पे है। वहीं अगर मिर्जापुर की बात करें तो मिर्जापुर ये स्थित रहा और बांदा की स्थिति को देखें तो बांदा कुछ यहां पर ये स्थित है और प्रयागराज आप देख सकते हैं कि ये यहां पर स्थित है। तो अब आप सभी को एक काम करना है होमवर्क में कि इन जिलों से जो भी जिले मध्य प्रदेश के संलग्न हैं उनका नाम कमेंट सेक्शन में देना है। यानी कि आपको बताना है कि बांदा के साथ कौन सा जिला मध्य प्रदेश का संलग्न है, प्रयागराज या इलाहाबाद से कौन सा जिला मध्य प्रदेश का संलग्न है, इसी तरह से मिर्जापुर और सोनभद्र से मध्य प्रदेश के कौन कौन से जिले संलग्न है, ये सभी आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। तो प्रश्न का उत्तर यहां से जो हो जाएगा प्रयागराज हो जाएगा, यानी कि प्रयागराज में डोलोमाइट का उत्पादन नहीं होता है। शेष जो दिए गए विकल्प है यहां पर डोलोमाइट का उत्पादन उत्तर प्रदेश में किया जाता है।
अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य सर्वाधिक जिलों में विस्तृत है? विकल्प की अगर हम बात करें तो जो विकल्प इसके अंतर्गत दिया गया है, रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, यह बांदा और चित्रकूट में है। इसके बाद दिया हुआ है हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य, यह उत्तर प्रदेश के सात जिलों में विस्तृत है। वहीं अगर बात करें कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य की, तो कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह भी दो जिलों में विस्तृत है, जिसमें मिर्जापुर और सोनभद्र शामिल है। अगर किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें तो यह भी दो जिलों में विस्तृत है, इसमें एक है शाहजहांपुर और जो दूसरा जिला है लखीमपुर है, लखीमपुर खीरी। तो यहां से आप सभी देख सकते हैं कि हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य को छोड़कर जो तीनों अन्य वन्यजीव अभ्यारण्य विकल्प में दिए हैं ये दो दो जिलों में विस्तृत हैं। लेकिन हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह उत्तर प्रदेश के सात जिलों में विस्तृत माना जाता है। और यहां पर अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश का जो राजकीय पशु है बारहसिंघा, वह इसका आवास स्थल है। तो आइए देखते हैं कि हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों में है। तो अगर हम यहां से देखें तो यह जो क्षेत्र दिखाई दे रहा है ये ब्लैक कलर से, ये हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य का दिखाई दे रहा है। इसके अंतर्गत बिजनौर, अमरोहा, हापुड़, मेरठ, मुजफ्फरनगर यहां पर आप सभी देख सकते हैं तो शामिल ही हैं। इसके अलावा कुछ अन्य जिले भी हैं, आइए इनको भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, हापुड़, गाजियाबाद और मेरठ। तो यहां से आप देखिए कि एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात जिले हो जाते हैं जहां पर इसका फैलाव देखा जा सकता है। ये रहा Hastinapur wildlife / sanctuary. तो यहां पर भी आप सभी को एक होमवर्क है आप सभी के लिए, आप सभी को बताना है कि यह जैसा कि आप सभी यहां पर देख सकते हैं कि एक नदी प्रवाहित हो रही, तो इसका क्या नाम है, यानी कि यह कौन सी नदी है जो यहां से प्रवाहित हो रही है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है। विकल्प है पड़वा मिट्टी रवेदार विंध्यन शैली मृदा के अंतर्गत शामिल लाल रंग की बलुई मिट्टी है। यह मुख्यतः हमीरपुर और जालौन में पाई जाती है। कूट दिया हुआ है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दोनों।
तो अगर हम बात करें विंध्यन शैली मृदा को, तो इसे हम बुंदेलखंडी मृदा भी कहते हैं। ये उत्तर प्रदेश का जो दक्षिणी पठारी क्षेत्र है वहां पर पाई जाने वाली मिट्टियां हैं। यहाँ पर पड़वा मिट्टी मुख्य रूप से पाई जाती है और पड़वा मिट्टी की बात करें तो यह लाल रंग की बलुई मिट्टी होती है और इसमें जो ह्यूमस की मात्रा है वह काफी कम होती है। और यह कहाँ पर पाई जाती है? जैसा कि मैंने कहा कि यह बुंदेलखंडी मृदा भी कही जाती है और उत्तर प्रदेश का जो दक्षिणी पठारी भाग है, यानी कि जो बुंदेलखंड का पठार वाला क्षेत्र है जिसमें उत्तर प्रदेश के कुछ जिले शामिल हैं, वहां पर यह मिट्टी पाई जाएगी। तो इसमें हमीरपुर और जालौन की बात कर रहा है कथन में कि यहां पर यह मिट्टी पाई जाती है, तो यह बिल्कुल सही है और पहला कथन भी सही है। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा एक और दो दोनों। आइए इसको मानचित्र पर भी एक बार देख लेते हैं। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि अलग अलग रंगों से उत्तर प्रदेश के अलग अलग रीजन, अलग अलग क्षेत्रों को दर्शाया गया है। तो बुंदेलखंड की अगर हम बात करें तो लाइट ब्लू कलर से आप सभी देख सकते हैं कि यह वाला पोर्शन या यह वाला क्षेत्र मैप पर दर्शाया गया है। इसके अंतर्गत झांसी, जालौन, हमीरपुर, ललितपुर इत्यादि जिले शामिल हैं। तो दिए गए कथन में जालौन और हमीरपुर की बात कर रहा है, तो जालौन आप सभी यहां पर देख सकते हैं और हमीरपुर ये रहा। तो यह दो जिले हैं जहां पर पड़वा मिट्टी मुख्य रूप से पाई जाती है और यह मिट्टी रवेदार विंध्यन शैली मिट्टी के अंतर्गत शामिल मृदा है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन माता टीला बांध या परियोजना के संदर्भ में सही है या है? यह परियोजना बेतवा नदी पर निर्मित है। रानी लक्ष्मीबाई जलाशय इसी बांध पर निर्मित है। पूछा है, कूट में दिया हुआ है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो यहां पर इन दोनों कथनों में हमें बताना है कि कौन सा सही है, दोनों सही है, दोनों गलत है, कोई एक सही है। तो अगर हम बात करें इस परियोजना की तो यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के मध्य एक अंतरराज्यीय परियोजना है जो कि बेतवा नदी पर निर्मित है, यानी कि पहला कथन सही हो जाता है। और रानी लक्ष्मीबाई जलाशय इसी बांध पर निर्मित है, यह भी बिल्कुल सही है। और इसी के अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य में भांडेर नहर निकाली गई है। भांडेर नहर कहां पर? मध्य प्रदेश में। कंफ्यूज नहीं होना है। यह जो है भांडेर जो है मध्य प्रदेश में निकाली गई नहर है। कहां से? यह जो माता टीला बांध है या माता टीला जो परियोजना है इसी के अंतर्गत। और यह कहां पर है यह बांध? उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में।
ललितपुर कहाँ है? जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है, यानी कि उत्तर प्रदेश का जो दक्षिणी पठार भाग, पठारी भाग है, उसके अंतर्गत एक जिला है झांसी के नीचे। आइए इसको भी एक बार मानचित्र से देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि ये जो नदी दिख रही है आप सभी को ऐसी प्रवाहित होते हुए, यह बेतवा नदी है और इसी के अंतर्गत माता टीला डैम आप सभी देख सकते हैं और यह जो जिला है यह ललितपुर है। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला, यानी कि एक और दो दोनों कथन सही है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल है, उत्तर प्रदेश के रेखा मानचित्र पर पक्षी विहारों को ए, बी, सी एवं डी द्वारा दर्शाया गया है। निम्नलिखित में से किस पक्षी विहार को उसके सही स्थान पर नहीं दर्शाया गया है? यह मानचित्र है, यहाँ पर ए, बी, सी, डी के द्वारा कुछ पक्षी विहारों को दर्शाया गया है और इन दिए गए विकल्पों में से वह कौन सा पक्षी विहार है जिसकी पोजीशन यहाँ पर सही नहीं दर्शाई गई है। तो पहला विकल्प है लाख बहोसी पक्षी विहार। लाख बहोसी पक्षी विहार कहाँ पर है? अगर हम इसकी बात करें तो यह कन्नौज में है। ठीक है, तो अगला है ओखला पक्षी विहार। ओखला पक्षी विहार कहाँ है? गौतम बुद्ध नगर में है। फिर है सांडी पक्षी विहार। अब सांडी पक्षी विहार कहाँ पर है? अगर इसकी हम बात करें तो यह हरदोई में है। और पटना पक्षी विहार, जैसा कि आप सभी यहाँ पर नाम से देख सकते हैं पटना, तो कंफ्यूजन हो सकती है या उत्तर प्रदेश में नहीं बल्कि बिहार में होगा, बिहार की राजधानी पटना में होगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है, यह उत्तर प्रदेश में ही स्थित है, उत्तर प्रदेश के एटा जिले में स्थित है। तो अब यहाँ पर हमें यह पता होगा कि ये चारों विहार जो है पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है, किन जिलों में स्थित है, तो बड़े आसानी से अब हम ढूंढ सकते हैं अगर हमें मानचित्र याद है, यानी कि उत्तर प्रदेश का जो मैप है उसमें कौन से जिले कहाँ पर है, अगर हमारे मस्तिष्क में है और हमें याद है तो हम बड़े आसानी से सवाल का उत्तर दे सकते हैं। तो सबसे पहले मानचित्र पर देखते हैं लाख बहोसी पक्षी विहार जो कि कन्नौज में है। तो कन्नौज की स्थिति को मानचित्र से हम देखते हैं। तो कन्नौज की स्थिति अगर हम देखें तो यहाँ पर है, तो इसे ए से दर्शाया गया है, यह बिल्कुल सही है, ए की स्थिति बिल्कुल सही दर्शाई गई है। वही जो दूसरा है ओखला पक्षी विहार गौतम बुद्ध नगर, यह भी बिल्कुल सही दर्शाया गया है। गौतम बुद्ध नगर हम देखें तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद तीसरा है सांडी पक्षी विहार हरदोई, यानी कि सी यहाँ पर, यह गलत दर्शाया गया है, ये यहाँ पर होना चाहिए। इसको भी देख लेते हैं, ये देखिए कन्नौज के ऊपर है हरदोई, तो यही वाला प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी सांडी पक्षी विहार की स्थिति को इस मानचित्र पर सही नहीं दर्शाया गया है। प्रश्न का सही उत्तर सी हो जाएगा। डी वाले को भी एक बार देख लेते हैं, पटना पक्षी विहार एटा में, तो एटा कहां पर है? इसे यहां पर दर्शाया गया है। तो एटा की स्थिति को देखें, ये रहा एटा।
तो यहाँ से यह बात एकदम स्पष्ट हो जाती है कि जो सी वाला विकल्प है यह मानचित्र पर सही नहीं दर्शाया गया है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। अगला प्रश्न बनाया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन राष्ट्रीय राजमार्ग 30 के संदर्भ में सही है या सही है? यह पीलीभीत, शाहजहांपुर, सीतापुर, प्रयागराज आदि जिलों से होकर गुजरता है। यह राजमार्ग उत्तराखंड को आंध्र प्रदेश से जोड़ता है। कूट दिया हुआ है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो अगर राष्ट्रीय राजमार्ग 30 की बात करें तो यह उत्तराखंड को आंध्र प्रदेश से जोड़ता है। तो दूसरा कथन सही हो गया। इसके बाद अगर हम बात करें कि राष्ट्रीय राजमार्ग 30 जो है किन किन राज्यों से होकर गुजरता है, तो इसकी शुरुआत होती है उत्तराखंड से। उसके बाद अगर आगे बढ़े तो उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर तेलंगाना और सबसे अंत में आंध्र प्रदेश। तो यह वह राज्य रहे जहाँ से यह राजमार्ग होके गुजरता है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश में यह पीलीभीत जिले में प्रवेश करता है, उसके बाद शाहजहांपुर, फिर आगे बढ़ते हुए सीतापुर, बीच में और भी एक दो डिस्ट्रिक्ट हैं, और सबसे अंत में फिर प्रयागराज से होते हुए यह राज्य से बाहर निकल जाता है। इसको एक बार मानचित्र पर देख लेते हैं तो हमें ज्यादा ज्ञात हो जाएगा कि किन किन जिलों से होकर के यह गुजरता है। तो अगर हम देखें तो यहाँ पर राष्ट्रीय राजमार्ग तीस आपको दिख रहा होगा, यह पीलीभीत यहीं से प्रवेश करता है, फिर ये शाहजहांपुर, फिर इसके बाद हरदोई, फिर इसके बाद ये देख रहे हैं लखनऊ, लखनऊ होते हुए फिर आगे आता है ये रायबरेली, फिर उसके बाद ये कुछ इस तरह से आगे बढ़ते हुए प्रतापगढ़, फिर ये प्रयागराज से बाहर निकल जाता है, मध्य प्रदेश में ये चला जाता है। यहाँ पर कौन कौन से जिले हो गए? पीलीभीत, शाहजहांपुर, हरदोई, लखनऊ, रायबरेली, प्रतापगढ़ एवं प्रयागराज। इतने जिले हो गए उत्तर प्रदेश के जहाँ से राष्ट्रीय राजमार्ग तीस गुजरता है। तो प्रश्न का सही उत्तर सी हो जाएगा। चलिए चर्चा कर लेते हैं अगले प्रश्न पर। समशीतोष्ण जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से राज्य का कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं है? उत्तर पूर्वी मैदान क्षेत्र, पूर्वी मैदानी क्षेत्र, विंध्य क्षेत्र या बुंदेलखंड क्षेत्र। तो अगर हम समशीतोष्ण जलवायु क्षेत्र की बात करें तो इसके अंतर्गत राज्य का उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्र, पूर्वी मैदानी क्षेत्र और विंध्य क्षेत्र शामिल है। वहीं बुंदेलखंड क्षेत्र इसके अंतर्गत शामिल नहीं है, यानी कि बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है यहाँ की जो जलवायु है वो समशीतोष्ण जलवायु नहीं है। यहाँ पर पड़वा मिट्टी मुख्य रूप से पाई जाती है, इसके अलावा रेवड़ मृदा भी यहाँ पर पाई जाती है। बात करें अगर इन दिए गए तीन विकल्पों की, तो यहाँ पर दोमट मिट्टी मुख्य रूप से पाई जाती है। तो यहाँ पर एक होमवर्क आप सभी के लिए है कि आपको बताना है कि बुंदेलखंड क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। इन तीनों में तो क्लियर हो गया कि समशीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। डी वाले में जो कि इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि यह समशीतोष्ण जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत शामिल नहीं है, तो प्रश्न का सही उत्तर बुंदेलखंड क्षेत्र ही हो जाएगा। तो कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि बुंदेलखंड क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। इसको एक बार मानचित्र पर अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग रंगों से अलग-अलग क्षेत्रों को प्रदर्शित किया गया है। तो अगर हम बात करें जो दिए गए विकल्प हैं, सबसे पहले है उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्र। तो यहाँ पर देखें यह जो दिया हुआ है नॉर्थ ईस्टर्न प्लेन जोन, तो नॉर्थ ईस्टर्न प्लेन जोन जो है ये वाला क्षेत्र हो गया। फिर इसके बाद पूर्वी मैदानी क्षेत्र दिया हुआ है, तो ये ग्रीन कलर से दिया हुआ है ईस्टर्न प्लेन जोन, यह वाला जो क्षेत्र हो गया इसके अंतर्गत जो भी जिले शामिल हैं वो इसके अंतर्गत आ जाएंगे। फिर उसके बाद दिया हुआ है विंध्य जोन, जो कि लाइट ब्लू कलर से दिया हुआ है। आप देखें यहाँ पर कंपैरेटिवली इसके जो है ये थोड़ा सा डार्क है, तो यह वाला क्षेत्र है जिसमें सोनभद्र, मिर्जापुर इत्यादि जिले शामिल हैं। तो यह इस, इससे जुड़े हुए क्षेत्र होगा और इसके अंतर्गत जो भी जिले शामिल होंगे आप सभी मैप से टैली कर सकते हैं या पता कर सकते हैं। अब इसके अंतर्गत बात करें बुंदेलखंड क्षेत्र या बुंदेलखंड जोन, ये ये वाला क्षेत्र रहा और यहाँ पर पड़वा और रेवड़ मृदा पाई जाती है। और यहीं पर आपको बताना है कि इस क्षेत्र में किस तरह की जलवायु पाई जाती है। ये आप सभी का होमवर्क रहा। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न जो है आप सभी का अभ्यास प्रश्न है। प्रत्येक एपिसोड की तरह इस एपिसोड में भी एक अभ्यास प्रश्न है जिसका उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना है, जिससे कि आप सभी को यह ज्ञात होता रहे कि आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है और अभी आपकी तैयारी में कितनी धार देनी बाकी है। तो सवाल है, Gorakhpur Expressway निम्नलिखित में से किस राजमार्ग से शुरू होता है? विकल्प है N H twenty four, N H twenty seven, N H twenty eight या NH-30. Gorakhpur Expressway अभी हाल फिलहाल में बहुत ज्यादा चर्चित है, तो इसका उत्तर आप सभी को जरूर पता होना चाहिए और नहीं पता है तो खोजिए क्या होगा इसका उत्तर और अपने उत्तर को कमेंट सेक्शन में दर्ज कर दीजिए। तो हमें उम्मीद है कि आज के एपिसोड के माध्यम से जिन स्थानों के बारे में चर्चा की गई, जिन सूचनाओं और तथ्यों से आप सभी को अवगत कराया गया, वो आपके प्रश्न पत्र के लिहाज से काफी महत्वपूर्ण साबित होंगे। लेकिन आपका कोई सुझाव है, कोई क्वेरी है तो आप सभी सादर आमंत्रित हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।